तो दोस्तों जैसे कि आप सबके लिए मालूम ही होगा कि व्हाट्सएप अपने लगातार अपडेट लाता ही रहता है और उसके साथ साथ फीचर भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल लेके आता है। सो दोस्तों आज हम एक व्हाट्सएप के न्यू अपडेट के बारे में आप सबके लिए बताने वाले हैं। वैसे ये कोई ओल्ड अपडेट नहीं है, आज ही कल के अंदर व्हाट्सएप का ये अपडेट आया है। सो दोस्तों आज हम बेसिकली इसी अपडेट के बारे में आप सबके लिए बताने वाले हैं, इस अपडेट में क्या न्यू फीचर आए हैं और उन्हें कैसे यूज करना है। वैसे फीचर काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, इससे आपका टाइम बहुत ज़्यादा बचने वाला है और टाइम कैसे बचेगा वो भी मैं वीडियो में आप सबके लिए बताऊंगा। तो इस वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें क्योंकि वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। और दोस्तों अगर आप लोग ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दें और हाँ, इस वीडियो को शेयर करना सभी के साथ बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे अबाउट पेज से जाके टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। चलिए जानते हैं व्हाट्सएप के न्यू अपडेट के बारे में और करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट।
WhatsApp.
सो दोस्तों व्हाट्सएप में चलने से पहले आप सबके लिए बता दूं, यह अपडेट व्हाट्सएप के वॉइस मैसेज को लेकर है, लेकिन ये पुराना कोई अपडेट नहीं है, बिल्कुल ही न्यू अपडेट आया है। जैसे कि अभी आप किसी का भी वॉइस मैसेज प्ले करते हैं और उनकी चैट से बैक कर देते हैं तो वो वॉइस मैसेज प्ले होना बंद हो जाता है, लेकिन अब इस अपडेट के बाद वो वॉइस मैसेज प्ले होना बंद नहीं होगा। आप इस वॉइस मैसेज को, किसी भी वॉइस मैसेज को background में भी सुन पाएंगे। ये अपडेट अभी बेटा यूजर्स के लिए मिला है, जल्दी ये सभी के लिए भी मिल जाएगा। तो आप लोग लगातार व्हाट्सएप के लिए अपडेट करते रहिए। और चलिए हम व्हाट्सएप को ओपन करते हैं और आप सबके लिए बता देते हैं यह अपडेट क्या है और इसे कैसे यूज करना है।
WhatsApp.
सो हमने यहाँ पर व्हाट्सएप के लिए ओपन कर लिया है। चलिए अभी हम अपनी ही चैट में चलते हैं।
Strike at 9:50 p.m. 009.
तो हमने यहाँ पर कुछ वॉइस मैसेज किए हैं तो हम उनके लिए सुनते हैं।
Message text box. Four play button.
तो दोस्तों इसके पहले मैं आप सबके लिए बता दूं, ये अपडेट थोड़ा सा अभी बग चल रहा है और जब तक आप सभी के लिए मिलेगा तब ये बग फिक्स हो जाएगा। अगर आप लोग वॉइस मैसेज प्ले करके और पॉज करते हैं उसके बाद बैक जाएंगे तो ये पॉपअप शो नहीं करेगा और हो सकता है कि शो करने लगे, लेकिन अभी फ़िलहाल ये शो नहीं कर रहा है। प्रॉक्सिमिटी सेंसर से अगर पॉज करते हैं आप तो ये शो करता है, है ना, आप बैक जाने के बाद भी ये शो करेगा। तो चलिए हम इसे प्ले करते हैं और उसके बाद बैक जाएंगे, है ना, और प्रॉक्सिमिटी सेंसर से हम वॉइस मैसेज को पॉज कर देंगे जिससे कि मैं आप सबके लिए समझा सकूं। बेल आइकन
9 5 0 9.
तो हमने यहाँ पर अभी वॉइस मैसेज को पॉज कर दिया है,
Play button. 8 WhatsApp.
तो देख सकते हैं अभी वॉइस मैसेज पॉज है। तो सबसे पहले बता दूं ये पॉपअप आप सबके लिए कहाँ पर शो होगा। अगर आप TalkBack यूजर हैं तो आप सबके लिए वॉइस मैसेज का पॉपअप व्हाट्सएप के लोगों के लेफ्ट साइड, मतलब जहाँ भी शो करे आप राइट देन लेफ्ट करेंगे तो ये आप सबके लिए पॉपअप वॉइस मैसेज का शो हो जाएगा।
WhatsApp.
अगर आप कमेंट्री स्क्रीन रीडर यूज कर रहे हैं तो मैं आप सबके लिए बता देता हूँ। तो चलिए हम यहाँ से स्लाइड करेंगे।
Search. More up. Camera. Chats for status. Calls. New chat button.
न्यू चैट के बाद आप सबके लिए एक पॉपअप शो होगा जो कि है, ये देखिए मेरा नाम शो कर रहा है श्रीकांत श्रीकांत, और उसके बाद हमें वॉइस मैसेज वो शो करता है।
Strike and strike and. Play button.
Play,
Slider 81 position unavailable.
ये कितनी मतलब स्लाइडर है इसका, क्लोज बटन।
Close button.
तो हम जैसे ही इस वॉइस मैसेज को प्ले करेंगे यहाँ से प्ले हो, होने लगेगा और आप कहीं पर भी इस वॉइस व्हाट्सएप में एक्सप्लोर करते रहेंगे ये वॉइस मैसेज प्ले होता रहेगा। हो सकता है आप किसी की और चैट में जाएं तो ये पॉज भी हो जाए, लेकिन कुछ ही दिन में इसको भी फिक्स कर दिया जाएगा। तो अभी हम इस वॉइस मैसेज को प्ले करेंगे और ये बैकग्राउंड ऑटोमेटिकली बैकग्राउंड में ही ऑटो प्ले भी हो जाएगा। चलिए अभी प्ले करते हैं।
Play button.
करके बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर दें
Pause.
और इस वीडियो को सभी के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो इस मैसेज को टेस्टिंग के लिए किया था, तो थैंक यू फॉर।
तो देख सकते हैं अभी ये वॉइस मैसेज बैकग्राउंड में प्ले हो चुका है। आप सब देख सकते हैं कि मैं बैक हूँ अभी।
Himanshu Bro, but Himanshu Bro, strike at 950, sp tech of blind pin chat, Himanshu Bro 1039 PM recording audio, Himanshu Bro button.
तो ये अभी रिकॉर्ड कर रहे हैं, सॉरी। तो आप सबके लिए ये अपडेट के बारे में मालूम चल गया होगा ये अपडेट क्या है और कैसे यूज करना है।
Back, WhatsApp.
अगर ये अपडेट आप सबके लिए पसंद आया तो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं किसी और न्यू।